नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम पाठ पंद्रह पढ़ना शुरू करेंगे। जो चंद्र बिंदु है, इसका सबसे पहले चिन्ह देखिए। चिन्ह है इस तरह से जब एक आर्क बनाकर उसके अंदर बिंदी लगाई जाती है, इसे चंद्र बिंदु कहते हैं। ये चंद्र बिंदु बोलते समय नाक और मुंह दोनों का इस्तेमाल होता है। नाक और मुंह दोनों का इस्तेमाल किया जाता है चंद्र बिंदु को बोलते समय, और जबकि बिंदी जिसे अनुस्वार भी कहते हैं उसे बोलते समय केवल नाक का उपयोग होता है। तो अब हम इसको इस्तेमाल करके देखेंगे ताकि हमें इसकी और क्लैरिटी हो सके। और चंद्र बिंदु को लगाने के लिए एक और रूल मैं आपको समझा रही हूँ। जब आप आ की मात्रा लगाते हो उसके ऊपर, बिल्कुल उसके ऊपर ही चांद बिंदु लगेगी। तो देखेंगे कैसे। माँ, आप चंद चांद बिंदु को देखें कि वो आ की मात्रा के ऊपर ही लगाया गया है। चांद, गांधी, इन शब्द सब शब्दों में आप ध्यान से देखिए कि चंद्र बिंदु जो है आ की मात्रा के ठीक ऊपर लगाया गया है। अब आगे पढ़ो और समझो। सूंड, पूंछ, बूंद, ऊंट, पाँव। आप भी अपनी पुस्तक खोलें और उसमें से पढ़ें और मेरे पीछे पीछे भी बोलें। गांव, दांत, आंख, डांट, कुआं। देखिए कुआं लिखते समय अक्सर बच्चे गलती करते हैं, क उ ऊपर चांद लगा देते हैं, लेकिन आप बोलकर देखिए कुआं, आ के ऊपर चंद्र बिंदु की ध्वनि आ रही है, तो हम चांद बिंदु आ के ऊपर लगाएंगे। नेक्स्ट, आंधी, चांदी, अंगूठी, बांसुरी, सांवली। यह भी पढ़ो। सांची एक सांवली व हंसमुख लड़की है। वह तांगे में बैठकर माँ के साथ गांव गई। वहाँ उसने ऊंट और हाथी देखे। वे बहुत ऊंचे थे। हाथी की सूंड लंबी थी। उसके पाँव में घंटी बंधी थी। ऊंट की टांग में घुंघरू बंधे थे।
Yes dear students, I hope आपको चंद्र बिंदु जो है उसको सही ढंग से पढ़ना आ गया होगा। आप इसी वीडियो को फिर से भी देख सकते हैं। दो बार आप जब मेरी आवाज़ के साथ साथ खुद बोलेंगे तो आपको ज़रूर ही याद हो जाएगा। आइए अब इसके अभ्यास कार्य को करें। सबसे पहले मौखिक, सिर्फ रीडिंग करेंगे इसका। पढ़ो और समझो। आँच, कांच, देखो ये मिलते जुलते शब्द हैं। आंधी, चांदी, टांग, मांग, कुआं, धुआं। पाँच, महंगा। महंगा के साथ मिलता जुलता शब्द है लहंगा, यहाँ थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा। इसी तरह से पाँच के साथ भी सात शब्द लिखा हुआ है, लेकिन इस पिक्चर में क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है। चित्र देखकर नाम लिखो। अब आपने यहाँ पर इन चित्रों के नाम लिखने हैं। सबसे पहले है चांद, आँख, ऊँट, सांप। सही शब्द चुनकर खाली जगह भरनी है। सांची माँ के साथ गांव गई। यहाँ ऑप्शंस में से छांटकर आपने सही आंसर लिखना है। हाथी की सूंड लंबी थी, ऊंट की टांग में घुंघरू बंधे थे। और सही जगह पर चंद्र बिंदु लगाकर शब्द ठीक करो और पढ़ो। जैसे यहाँ है दांत, तो आ की मात्रा जहाँ है उसके ऊपर चांद बिंदु लगेगा। इसी को, इसी पेज को, अभ्यास के इस पेज को मैं आपको सॉल्ड तरीके से दिखा रही हूँ। इस पेज में ये सारा अभ्यास लिख कर दिखाया गया है। इसी तरह से आपने अपनी बुक में ये काम करना है। देखिए, चांद, आँख, ऊँट, सांप, गांव, सूंड, घुंघरू और सही जगह पर चंद्रबिंदु कहाँ लगाना है, हर शब्द के साथ चंद्रबिंदु लगाकर बताया गया है। दांत, कुआं, आ के ऊपर चांद बिंदु, पाँच, कांच, धुआं। अक्सर बच्चे धुआं शब्द में ध को उ और ऊपर चांद बिंदु लगा देते हैं, तो वो गलत है। आ के ऊपर ही चंद्र बिंदु आएगा। महंगा, ये महंगा शब्द भी ध्यान से देख लो, ह के ऊपर चंद्र बिंदु आएगा। मुँह, वहाँ। तो ठीक है बच्चों, अब आप इस अभ्यास कार्य को अपनी बुक में सुंदर हैंडराइटिंग में करो। Okay, thank you, bye bye.